और यह हमारी चल चुकी है गाड़ी लगबग कितना कितना किलोमेटर लगबग चल चुकी है और गाड़ी ने फाइनली जाके कितना माइलेज दिया है आल्रेट गाईज वेलकम बैक टू निव इडियो ठीक है तो फाइनले जाके जो है वह 5000 किलो मेटर गाड़ी के कंप्लेट हो गया है उसके बाद जो है अभी जाके इसका ओरिजनल माइलेज निकालने वाला हूं 5000 किलो मेटर कंप्लेट होने के बाद गाड़ी कितना माइलेज देती है ठीक है शाम तक पता चल जाएगे कि ओरिजनल माइलेज गाड़ी का कितना निकल के आ गया है ठीक है लगबग टूट सविसिंग कंप्लिट हो गई है अभी जाके में गाड़ी का माइलेज टेस्टिंग फिर से करने वाला हूं ठीक है तो ओवर आल जो है पूरी जर सा मुझे ओशिट हो गई सेकंड सेल्फ में स्टार्ट हो गई ठीक है टायर प्रेशर में थोड़ी सी हवा कम है क्योंकि मैं थोड़ा सा गाड़ी को इगनोर किया था बीच में दो तीन अपते इसलिए अभी सिधा निकलते है पेट्रोल पंपे फ्यूल अभी लो फ्यूल आ इस पाइनल जाकी जोगे पेट्रोल पंपे आ गए है ठीक है और पंदरा से वन थाओजन फाइन्डर का अभी में डालने हो ला हूँ इसमें पेट्रोल पेट्रोल आएगा पेट्रोल यह हमारा फ्यूलिंग चालू हो गया दो लिटर तीन लिटर इतना आता है वह भी देख लेते पंदरा सो में कितना बैठ सकता है श्क्राइब आएट्र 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 नो अलिटर फिस लेटर कि यह वो गया बराबर पंद्रा सो इतना अगया पंद्रा लिटर नहीं चोदा लिटर साड़े चोड़ा लिटर बैठ गया कि कि इतने पेटरल आया है कि इतने पेटरल आया है कि इतने प्राइज है आपि यहां पर हावा डालने के लिए रूकें थिक है 35-35 रकना थिक है थिक है रखास। करने से आगने निए पैसाफ गाड़ी को लग बग ना मेरे इसाब से अभी दो साल कम्पलिट होने को आ गए है और एक 6-7 महीं में उसके बाद 2 साल कप्लिट हो जाएंगे पूरी की पूरी गंदी हो चुके है मैंने जान बुचके इसको वाच नहीं किया क्योंकि आज फिर से गंदी होने वाली है आज दिन बर बारिश हो सकती है इसा मुझे लगता है है ठीक है इस हावा मारके हो गया है ठीक है वैसे मैंने पेट्रोल भरवाने के बाद एक बार रीडिंग दिखा ही नहीं लगबग जो है वाभी अभी टायर में हावा कमी दिखा रहा है क्योंकि अभी एक ठीक है 209 किलोमेटर दिखा रहा है ठीक है एसी के साथ अगर में पकड़ लू तो लगबग थोड़ा ज्यादा माइलज खा सकती है अभी जो यहां पर पहला ब्रेक लिया है मैंने ठीक है और लगबग अभी जो है 88 किलोमेटर मतलब माइनस करके लगबग 100 किलोमेटर क्रॉस किया है हमने ठीक है उसके 20-30 किलोमेटर आगे पिछे है और अभी तक हमने दो काडिया बची है ठीक है मतलब दो दो साइंस बचे ठीक है फिलाल चाय पीते और फिर से निकलते है अभी जो है वह लगबग शाम के साधे साथ बज रहे है ठीक है दिन में थोड़ा सा काम था इसलिए अभी लगबग गाड़ी ने कितना किलोमेटर बचा है मैं देखता हूं अभी अभी हमे अभी जाना है लगबग 70 किलोमेटर और यहां पर दिखा रहा है आटरा किलोमेटर मतलब उपर से पेट्रोल डालना पड़ेगा और फिर जाके हम गाड़ी का माइलेज देखते है ठीक है मैं सिर्फ मुझे यहीं दिखाना है कि माइलेज कितना निकल कि आता है ठीक है और थ और यह हमारी चल चुकी है गाड़ी लगबग कितना कितना किलोमेटर लगबग चल चुकी है अभी तक 5,800 हो गया है ठीक है मैं थोड़ा सा मतलब देर से टेस्टिंग कर रहा हूं क्योंकि मुझे करना ही था एक तो 10,000 के आसपास करूंगा और एक तो 5,000 के अभी पता चल है कि 5,000 में कितना देती है अभी यहां पर रिफुलिंग चल रहा है ठीक है यह हमने एक्स्ट्रा 1,000 का भरवाय है ठीक है अभी चेक यही करना है कि बस इसका रिजल्ट क्या आता है मतलब लगबग 200 किलोमेटर के अंदर गाड़ी क्या रिस्पांस करती है 5000 किलोमेटर होने फाइनली जाके लगबग आभी जो साधेनों बच गए ठीक है और दिन में हमने लगबग 200 किलोमेटर कंप्लिट किया है ठीक है तो इस हिसाब से पेट्रोल रिफुल करने के बाद कितना बच्चा है किलोमेटर के हिसाब से और गाड़ी ने फाइनली जाके कितना माइलेज दिखाता हूँ ठीक है फाइनली जाके गाड़ी ने 16 का माइलेज दिया है जो की बहुत ज़्यदा डिसापोइंटेंड पॉइंट है मेरे लिए क्योंकि ज्यादा तर मैंने एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा रखेते लेकिन फिर भी ठीक है 16 का माइलेज ठीक है और अभ इसके बाद भी गाड़ी लगबग 1000 किलोमेटर 1000 का पेट्रोल भरने के बाद भी गाड़ी 84 किलोमेटर जा सकती है ठीक है तो इस तरीके से गाड़ी का माइलेज जो है वो 16 का निकल के आ गया है ठीक है तो 5000 किलोमेटर मतलब 5000 अभी 5800 होने ही वाले 50 किलोमेटर बचे लेकिन मैं 5,800 पकर रहा हूँ इसी साब से अगर मैं बोलू तो गाड़ी ने अच्छा का सा माइलेज दिया है लेकिन एक्सपेक्टेशन मेरी थी 18 से 19 की लेकिन गाड़ी ने फिर भी 16 का माइलेज दिया है एक तो मैं बोलूँगा की बारिश का मौसम है इसलिए जब हाइवेई छोड़के में गाड़ी चलाई तो ज्यादा तर गड़े थे ठीक है विलेज का रास्ता था इसलिए ज्यादा तर गाड़िया गड़े दिखे नहीं तो इसी सबसे वहाँ पर भी थोड़ी बहुत तो गाड़ी गड़े में चले गई इसी सबसे कलज छोड़ना बार-बार घेर शिफ्ट करना ठीक है तो वहाँ पर भी गाड़ी ने थोड़ा बहुत तो फ्यूल खाया है दूसरी बात धलांग पर चड़ाना और वहाँ पर से उतारना उस सिक्वेंस में भी थोड़ा बहुत तो फ्यूल चला जाते और उपर से मैंने एसील लगा के इतना माइलेज निकालाई ठीक है 16.6 kmpl का आपने को यहाँ पर माइलेज मिल गए ठीक है तो यह सब चीजे थी जो कि मुझे वीडियो में बतानी थी ठीक है यह सब चीजे थी जो कि मुझे वीडियो में बतानी थी अगर वीडियो आपको अच्छा लागाओ तो लाइक करें चैनल पर ने तो सब्सक्राइब करें पुरा ने तो शेर करें थैंक्यू सो मच पर वाचिंग मिलते है आगर यह वाली